नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। दोस्तों, आज जो मैं आप लोगों के लिए टॉपिक लेकर आया हूँ वो लेकर आया हूँ स्कॉलरशिप का। बहुत बड़ी संख्या में बच्चे रिक्वेस्ट भी करते हैं कि सर जी अगर आपके पास कोई स्कॉलरशिप है, कोई इन्फॉर्मेशन है स्कॉलरशिप की, कैसे हम प्राप्त करें, तो हमें जानकारी दो। तो मैं इस पर आप लोगों के लिए सीरीज़ स्टार्ट कर रहा हूँ। अगर आप लोग सीरीज़ चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में मुझे बता देना, हाँ हमें चाहिए, तो मैं जो है इसे कंटिन्यू रखूँगा। अगर आप लोग बोल देंगे कि हमें स्कॉलरशिप की ज़रूरत नहीं है तो आज के आज ही यह वीडियो लास्ट होगी, इसके बाद स्कॉलरशिप का कोई टॉपिक नहीं आएगा। ये सारी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती है, क्योंकि यार हमारे देश में बहुत प्रतिभाशाली बच्चे हैं, उनको फंड की वजह से अपनी स्किल को बढ़ाने का समय नहीं मिल पाता, अपनी स्किल को वो पैसों की वजह से जो है नहीं बढ़ा पाते हैं। तो मैंने सोचा एक प्रोग्राम, एक सीरीज़ आप लोगों के लिए स्टार्ट करते हैं जिससे कि आप लोगों की थोड़ी सी मदद हो जाए। और मैं स्कॉलरशिप जितनी भी लेकर आऊँगा बिल्कुल जेन्युइन लेकर आऊँगा, जिससे कि आप लोगों को फंड मिलने में आसानी होगी। मैं एक एक चीज़ आप लोगों को बताऊंगा, कैसे रजिस्टर करना है, क्या करना है, किसको मिल सकती है स्कॉलरशिप, कौन से स्टेट से अप्लाई कर सकते हैं, तो सारी चीज़ें मैं लेकर आऊँगा। मेरी ज़्यादातर कोशिश रहेगी कि ऑल ओवर इंडिया की अप्रेंटिस में ले, अप्रेंटिसशिप नहीं, स्कॉलरशिप में लेकर आऊँ ऑल ओवर इंडिया की। लेकिन अगर किसी पर्टिकुलर स्टेट की भी आती है तो मेरा फोकस उस पर भी आप लोगों के लिए रहेगा। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, अगर आप चाहते हैं कि स्कॉलरशिप कंटिन्यू रखूँ तो कमेंट बॉक्स में मुझे बताना, अगर आप लोग नहीं चाहते तो भी मुझे बताना, ठीक है। तो मैं जो है इसे कंटिन्यू करता हूँ। और ये जो आज की स्कॉलरशिप है ये पहली स्कॉलरशिप की अपडेट है। ऑल ओवर इंडिया से आप लोग इस जो है स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि पहली जो स्कॉलरशिप है वो मैं किसी पर्टिकुलर स्टेट के लिए लेकर आया हूँ। ऑल और वो ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। लगभग चालीस के से पचास के तक आप लोगों को यहाँ पर मिल सकते हैं, यानी चालीस से पचास हज़ार रुपये आप लोगों को यहाँ पे अगर आप लोग सिलेक्ट होते हैं तो आप जो है उठा सकते हैं। फ्यूचर में मैं पूरी कोशिश करूँगा I T I, N C V T, S C V T, tenth pass, eighth pass, fifth pass, graduation, twelfth pass, सबकी धीरे धीरे करके ढूंढ ढूंढ के आप लोगों के लिए स्कॉलरशिप लेकर आऊँ। तो भाषण बहुत ज़्यादा दे दिया, अब सीधा बढ़ते हैं स्कॉलरशिप पे क्या है, क्या डिटेल्स है। मैं इसके फॉर्म की, इसके रजिस्ट्रेशन की वीडियो आप लोगों के लिए तब लेकर आऊँगा जब आप लोग कमेंट बॉक्स में अग्री करेंगे कि मैं स्कॉलरशिप की वीडियो लाऊं या ना लाऊं। मैं अबाउट जो हमारा कम्युनिटी का सेक्शन है उसमें भी डाल दूंगा, तो अगर बच्चे अग्री करेंगे तो स्कॉलरशिप की वीडियो आप लोगों को मिलना शुरू हो जाएगी कंटिन्यूसली, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। Buddy For Study बहुत बच्चे जानते भी हैं इसके बारे में और बहुत बच्चों को यहाँ पे स्कॉलरशिप जो है मिली भी है। इन्हीं की तरफ से स्कॉलरशिप है, F A E A scholarship 2022-23 इसका जो है इन्होंने नाम रखा है। अब ये स्कॉलरशिप किसको मिल सकती है मैं आपको पूरा क्लियर कर देता हूँ।
ये जो F A E A scholarship है 2022-23 की है, ये opportunity offered by the Foundation for Academic Excellence, जो एफ ए ई ए की फुल फॉर्म है। टू क्लास ट्वेल्थ पास, जो बच्चे बारहवीं पास हो गए हैं उनके लिए स्कॉलरशिप है। जो बच्चे फर्स्ट ईयर में अभी पढ़ रहे हैं उनके लिए स्कॉलरशिप है। जो ग्यारहवीं के बच्चे हैं, दसवीं के बच्चे हैं, नौवीं, आठवीं, सातवीं, वो इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। ध्यान रखना, जिन्होंने बारहवीं पास कर ली फर्स्ट ईयर में, या तो वो चले गए या बारहवीं पास करके कहीं घूम रहे हैं, जॉब की तलाश कर रहे हैं, उनके लिए ये जो है स्कॉलरशिप है। अंडर ग्रेजुएट मतलब फर्स्ट ईयर के बच्चे, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस, इंजीनियरिंग सब चलेगा। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ आर्ट्स को देंगे, कॉमर्स को देंगे, साइंस को देंगे, सबके लिए। अदर टेक्निकल प्रोफेशनल जो डिसिप्लिन्स के बच्चे हैं उनको भी ये जो है स्कॉलरशिप के अलाउ कर रहे हैं। बाकी ये इन्फॉर्मेशन जो है इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, मैं नीचे आप लोगों को बता देता हूँ। बस इसमें आप लोगों को बता दूँ क्या क्या इंक्लूड होगा। Tuition fee, maintenance allowances, hostel, mess charges, जो लगभग चालीस से पचास हज़ार रुपये आप लोगों के बन जाते हैं। तीस जून तक आप लोग इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर जैसे कि मैंने ऊपर बताया आपको, मैंने क्लियर कर दिया एलिजिबल कौन है, लेकिन मैं यहाँ पे भी आपको क्लियर कर देता हूँ। जिन्होंने ट्वेल्थ पास किया है वो अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट ईयर अंडर ग्रेजुएट बच्चे, ध्यान रखना, जो अभी फर्स्ट ईयर में पढ़ रहे हैं वो अप्लाई कर सकते हैं इस स्कॉलरशिप के लिए। मैं फिर से बता दूँ, ग्यारहवीं, दसवीं, आईटीआई इसमें अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप ट्वेल्थ पास है और आईटीआई भी किया हुआ है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। ध्यान रखना इस चीज़ का। आपने ट्वेल्थ कब पास किया ऐसा कोई क्राइटेरिया इन्होंने नहीं दे रखा, तो अगर आप लोग जो एलिजिबल हैं तो ट्वेल्थ बेस पे अप्लाई कर लेना। Note, student who class twelfth result have not declare, जिनका अभी ट्वेल्थ का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हुआ है वो अप्लाई नहीं कर सकते। जो बिलोंग करते हैं socially and economical weaker section से, ई डब्ल्यू एस वाले बच्चे भी होते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं इसमें, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज़ का ध्यान रखना। बेनिफिट क्या है, selected candidates will receive tuition fee मिलेगी आपको, मेंटेनेंस अलाउंसेज मिलेंगे या फिर जो हॉस्टल के होते हैं वो अलाउंसेज मिलेंगे, मैस चार्जेस मिलेंगे as per the norms. Total मिला के जैसे कि मैंने आपको बताया चालीस पचास हज़ार रुपये आपको लगभग मिल जाएंगे। लास्ट ईयर भी ये स्कॉलरशिप आप लोगों के लिए निकली थी, निकलते रहती है, मैं धीरे धीरे करके आपको सारी जानकारी दे दूंगा। नोट, ये आप पढ़ लेना, मेरे को इतना इंपॉर्टेंट ये चीज़ नहीं लग रही है। How can you apply? Candidate can apply for the scholarship by the following below mention steps. Apply now का बटन यहाँ पर है, लेकिन मैं इसे पढ़ रहा हूँ। अप्लाई नाउ पे क्लिक करना है, रजिस्ट्रेशन पे आगे बढ़ना है। आफ्टर सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन लॉगिन करके वैलिड जो क्रेडेंशियल्स है, जो भी डॉक्यूमेंट ये लोग मांग रहे हैं आपको अपलोड करने पड़ेंगे। Fill in the online application form and submit, ठीक है। तो ये जो है अप्लाई नाउ का ऑप्शन है। जैसी एक चीज़ और बता दूं, जिन बच्चों के पास साइबर कैफ़े नहीं है, साइबर कैफ़े वाला जो आपके एरिया में नहीं है या फिर गलत फॉर्म फिल कर देता है, आपके पास लैपटॉप नहीं है, आपके पास कोई साधन नहीं है अप्लाई करने का, तो भैया डिस्क्रिप्शन में एक मैंने लिंक दिया है, आप हमसे भी scholarship ka form fill करवा सकते हैं, हम आपका फिल कर देंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन में पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे मैं इसका डायरेक्ट लिंक आप लोगों को दूंगा ताकि आपको भटकना ना पड़े। अप्लाई नाउ पे इस वाले पे नहीं, ये ऐड है इनकी, इस पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे ये आपको इस पे लेके जाएगा। या तो आप मोबाइल नंबर से रजिस्टर कर दें या ईमेल आईडी से कर दें या गूगल आईडी से कर दें, जो आपको पसंद आ रहा है। बाकी अगर आप हमसे करवाते हैं, हम तो आपका हंड्रेड परसेंट कर ही देंगे। हमसे करवाने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में। मोबाइल नंबर पे क्लिक किया और यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन डालने के लिए आ गया। तो अगर आप बोलेंगे तो मैं आप लोगों को कंप्लीट scholarship का कैसे फॉर्म फिल करना है उसकी वीडियो ला दूंगा, अगर आप बोलेंगे तो। और अगर आप मना करेंगे तो भैया नहीं लेकर आऊँगा। और अगर आपको हमसे scholarship ka form fill करवाना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बाकी धन्यवाद, कीप इन टच, आप लोग जुड़े रहिए। और अगर आप चाहते हैं मैं कंटिन्यूसली scholarship की वीडियो लेकर आऊँ तो लाता रहूँगा। इस scholarship की डेट जो है आप लोगों की यहाँ पर तीस जून है, यानी आपके पास आज बाईस तारीख है, आठ दिन है लगभग अप्लाई करने के लिए, और हमसे भी अप्लाई करने के लिए आप लोगों को आठ दिन दिए जा रहे हैं। धन्यवाद, कीप इन टच। जो भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं। ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब scholarship की आप लोगों के लिए सीरीज़ हमने स्टार्ट कर दी है। धन्यवाद।